नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के द्वारा दो वैकेंसी आई है। एक तो है लेब टेक्नीशियन और दूसरी है सहायक रेडियोग्राफर। तो लेब टेक्नीशियन की 1014 और 105 अनुसूचित क्षेत्र की कुल मिलाकर के 1119 पोस्ट है लेब टेक्नीशियन की और सहायक रेडियोग्राफर की है एक हज़ार अट्ठावन पोस्ट। बहुत अच्छी संख्या में वैकेंसी है। तो ये आज का ही है प्रेस नोट जो है वैकेंसी आप अधीनस्थ बोर्ड की जो वेबसाइट है R S M S S B करके, उस पर आप इसको देख सकते हैं। वहीं से डाउनलोड किया है हमने। तो आज इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं वो कर लेते हैं कि क्या-क्या इसके लिए योग्यता चाहिए, कब लास्ट डेट वगैरह है, तो देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया। तो जो S S O Rajasthan dot G O V dot in इस प्रकार से जो आज तक आप फॉर्म भरते आए हैं उसी प्रोसेस से आपका फॉर्म भरा जाएगा। या आप अच्छे से परिचित हैं, आपने पहले भी फॉर्म भरे होंगे अधीनस्थ बोर्ड के, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसको पीडीएफ को। और अब बात करते हैं परीक्षा शुल्क के बारे में। एक देखेगा ये पीडीएफ आपको थोड़ी सी धुंधली दिखाई देगी, ये धुंधली ही है, ज़्यादा डार्क अक्षर जो हैं वो है नहीं इस पीडीएफ के। तो परीक्षा शुल्क आपका क्या है, जो जनरल कैंडिडेट हैं और अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु आर्थिक रूप से कमजोर व क्रीमीलेयर श्रेणी के जो अन्य पिछड़ा और अति पिछड़ा जो किस में आते हैं क्रीमीलेयर के, उन सब की है साढ़े चार सौ रुपये। और नॉन क्रीमीलेयर श्रेणी के जो ओबीसी और एसबीसी हैं उनके है साढ़े तीन सौ रुपये। और बाकी फिर एससी एसटी के लिए ढाई सौ रुपये और, और ये अलग अलग कैटेगरी है। तो ये आपकी मेन मेन फीस है इसमें। ये लेब टेक्नीशियन के जो पोस्ट हैं उनके लिए जो है वर्गीकरण किया गया है कि जैसे जनरल की कितनी पोस्ट है, फिर ये आर्थिक रूप से ई डब्ल्यू एस जो वाले हैं उनकी कितनी है, एस सी एस टी अन्य पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग, इस प्रकार से अलग अलग विभाजन है। ये ये सहायक रेडियोग्राफर पद हेतु। नेक्स्ट है मित्रों की पात्रता और शैक्षणिक योग्यता इसके लिए क्या चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं लेब टेक्नीशियन के बारे में। देखिए ऊपर एक पॉइंट इन्होंने लिख रखा है कि आवेदन पत्र की अंतिम तिथि तक, अभी जो बताएंगे क्या लास्ट डेट है इसकी, उस तक आवेदक की निम्नलिखित योग्यताएं होनी चाहिए। इसमें एक दो पॉइंट और महत्वपूर्ण है, वो भी आपके काम के हैं, तो एक बार इसको आगे और सुनिएगा आप पूरा।
सीनियर सेकेंडरी जो है यानी बारहवीं क्लास आपकी साइंस से होनी चाहिए। बायोलॉजी साइंस में जो ट्वेल्थ आपने की हो, आपके या तो बायो हो या आपके मैथमेटिक्स हो, या its equivalent with diploma in a medical lab technician from an institute recognised by the state government, central government, Rajasthan paramedical council and registered in Rajasthan paramedical council and working knowledge of Hindi वाला ये तो है, सबको आता ही है। तो पहला और दूसरा पॉइंट जो है ये आपके लिए महत्वपूर्ण है कि बारहवीं क्लास के अंदर बायोलॉजी या मैथमेटिक्स आपके होनी चाहिए, या आपके पास जो है ये मेडिकल लेब टेक्नीशियन वाला जो एक प्रकार का डिप्लोमा है ये, या ये होना चाहिए। इसके साथ जो ज़रूरी है registered in Rajasthan paramedical council, इसमें रजिस्टर्ड होना चाहिए। अब देखिए इसमें एक नीचे नोट लिख रखा है, ये आपके लिए ज़रूरी है। अभ्यर्थी आवेदन की अंतिम तिथि तक राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल में पंजीकृत होना चाहिए, किंतु एक रिट याचिका फलाना फलाना के अनुसार भर्ती हेतु आवेदन की अंतिम तिथि तक पंजीयन नहीं होने की स्थिति में आवेदक को पंजीयन हेतु अंतिम तिथि तक राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल में आवेदन करना होगा और दस्तावेज सत्यापन के समय पंजीयन प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। तो मित्रों ये क्या कह रहा है कि आपका जो ये राजस्थान जो पैरामेडिकल काउंसिल है इसमें पंजीकरण हो जाना चाहिए और अंतिम तिथि तक, मतलब आपने करवा लिया हो और सत्यापन जो है वो आपको उस समय आवश्यकता पड़ेगी, सिलेक्शन हो जाता है तब आप उसको दिखा सकते हैं। तो ये पॉइंट अच्छा है आपके लिए। और दूसरा है सहायक रेडियोग्राफर के पद हेतु, तो ये भी जो है सीनियर सेकेंडरी साइंस होनी चाहिए बायो या मैथ के साथ, या its equivalent with radiography course pass from any institute recognised by the state government, central government, Rajasthan paramedical council and registered in Rajasthan paramedical council. तो आपके पास सहायक रेडियोग्राफर के लिए ये है कि बायो या मैथ से आपकी ट्वेल्थ होनी चाहिए या ये रेडियोग्राफी कोर्स होना चाहिए आपका किसी भी इंस्टीट्यूट से जो कि राजस्थान सरकार या भारत सरकार या राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल के द्वारा मान्यता प्राप्त हो। और राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल के अंदर आपकी जो है वो पंजीकरण है वो आपका आवेदन हो जाना चाहिए, मतलब पैरामेडिकल काउंसिल में आवेदन करना होगा, आवेदन आपका हो जाना चाहिए। तो ये आपके हैं दोनों के लिए योग्यताएं। और बाकी जैसे है स्वास्थ्य है जो स्वस्थ होना चाहिए मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से।
अब मित्रों, आयु की बात कर रहे हैं, जो 1 जनवरी 2021 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो और 40 वर्ष का नहीं हुआ हो। तो ये तो है जनरल कैंडिडेट के लिए, लेकिन इसके साथ क्या लिख रखा है, जिस भर्ती वर्ष विशेष में सीधी भर्ती के पदों के लिए भर्ती नहीं हुई और यदि कोई आवेदक उस वर्ष की भर्ती में आयु की दृष्टि से पात्र था तो उसे आयु की दृष्टि से पात्र माना जाएगा, किंतु यह छूट तीन वर्ष से अधिक नहीं होगी। तो 2016 के बाद ये वैकेंसी अब बता रहे हैं तो तीन वर्ष की छूट जनरल कैंडिडेट को इसमें और मिलेगी, यानी एक जनरल कैंडिडेट 43 ईयर तक जो है इसमें फॉर्म लगा सकता है इस वैकेंसी में। और बाकी जो आयु सीमा में प्रावधान है तो जनरल और ईडब्ल्यूएस वर्ग की महिला अभ्यर्थियों को पाँच साल की छूट मिलेगी। सामान्य वर्ग की महिलाएँ हैं, उनको पाँच साल की छूट है ही। ईडब्ल्यूएस की महिलाएँ हैं, उनको भी पाँच साल की छूट है। एस सी, एस टी और ओबीसी, एसबीसी के पुरुष अभ्यर्थियों को जो राजस्थान के स्थायी निवासी हैं, पाँच साल की छूट। और बाकी जो इन सभी कैटेगरी की महिलाएँ हैं, उनको दस साल की छूट। अब इसमें एक चीज़ और है कि क्या राजस्थान के बाहर का कोई अभ्यर्थी फॉर्म लगा सकता है? लगा सकता है, लेकिन वो जनरल के अंदर काउंट होगा, यानी 43 एज तक का कोई भी बाहर का, राजस्थान से बाहर का अभ्यर्थी ये फॉर्म भर सकता है। और बाकी ये कई चीज़ें और हैं, ये सेवा शर्तें, ये कई नियम लिखे होते हैं। और नेक्स्ट है विवाह पंजीयन। अगर आपका विवाह हो चुका है तो जो पंजीयन कराना होता है वो आपका पंजीयन कराया जाना चाहिए। आवेदन शुल्क जमा कराने और ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अवधि। तो परीक्षा शुल्क राजस्थान के निर्धारित ई मित्र कियोस्क, जन सुविधा केंद्र, net banking, ATM cum debit card और क्रेडिट कार्ड के माध्यम से कोरोना महामारी के प्रकोप को दृष्टिगत रखते हुए केवल 15 दिवस दिनांक 18 जून से 2 जुलाई को रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट यानी 12 बजे तक आप ये फॉर्म लगा सकते हैं। और इसके अलावा तो मित्रों, आपको ध्यान में ये रखना है कि 18 जून से ये फॉर्म भरे जाएँगे और 2 जुलाई तक भरे जाएँगे। तो आप 2 जुलाई का वेट किए बिना जो विद्यार्थी फॉर्म भरने में सक्षम है उनको ये फॉर्म भर देना चाहिए। 15 दिन का ही समय मिला है। वैसे हमेशा लगभग एक महीने का समय मिलता है, लेकिन इस बार इन्होंने 15 दिन का समय दिया है कोरोना महामारी के कारण। आप ई मित्र कियोस्क से भी भर सकते हैं, नहीं तो घर पर भी आप भर सकते हैं फॉर्म। तो उसके बाद है चयन का आधार और वरीयता सूची तैयार करने का आधार। तो इसमें ये जो नियम है, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता परीक्षा अथवा व्यावसायिक योग्यता परीक्षा अथवा दोनों जैसी भी स्थिति हो, में प्राप्त औसत प्राप्त अंकों और बोनस अंकों के आधार पर नियमानुसार तैयार वरीयता सूची में शामिल किया जाएगा। और बाकी ये है कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता परीक्षा अथवा न्यूनतम व्यावसायिक योग्यता परीक्षा अथवा दोनों जैसी भी स्थिति हो के प्रतिशत के औसत का सत्तर परसेंट लिया जाएगा और इन प्राप्त अंकों के औसत प्रतिशत अंकों में अनुभव प्राप्त अभ्यर्थियों के लिए विज्ञप्ति की इस बिंदु संख्या के अनुसार बोनस अंकों का परसेंट अधिकतम तीस सीधे ही जोड़कर वरीयता सूची बनाई जाएगी। तो दोस्तों, ये आप इसको लगाएगा फॉर्म को, अगर आप भर सकते हैं तो। और बोर्ड की वेबसाइट है R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in. तो इस पर आप बाकी जानकारी जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, और आप इसको पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा वेबसाइट से, वहीं से डाउनलोड किए हैं हमने। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।